हेलो दोस्तों, welcome to civil Mantra. मैं हूं अनुपम। मैं दोस्तों आपके लिए लाया हूं Machine Design का Important Question कि आपका जो Machine Design में क्या क्या इंपॉर्टेंट आप पढ़ के जाए ताकि आपका एग्जाम अच्छा हो और आप मैक्सिमम नंबर गेन कर पाए और पास मार्किंग भी आपकी अच्छी हो जाए। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट हमारे देखते हैं हमारा क्वेश्चन Machine Design में क्या क्या है। इसमें जो हमारी फाइव यूनिट है, सारी यूनिट से मैंने दोस्तों कंसिडर किया हुआ है क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आप एग्जाम में इस तरीके से पढ़ के जाते हैं तो श्योर आप दोस्तों पास हो जाएंगे और आपके नंबर भी अच्छे आएंगे, जो स्टूडेंट काफी पहले से अच्छा मेहनत कर रहे हैं। ओके, तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो पहले बात करते हैं हमारा कि जो हमारा पहला क्वेश्चन यहाँ से क्रिएट होता है, Unit-1 से यूनिट वाइज मैंने क्रिएट किया हुआ है। तो एक हमारा टॉपिक है कि फैटिग फेलियर क्या होता है, आप जो मटेरियल है, what is a fatigue failure of material, कौन कौन से उसकी फैटिग फेलियर है वो सारे हमें पढ़ना है। और कह रहा है कि explain the mechanism of such failure, और उनके मैकेनिज्म क्या है, ये सारी चीजें हमें क्या है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के तौर पर पढ़नी है। ये हमारा क्वेश्चन आपको बुक बुक में मिल जाएगा कि what is a fatigue failure हमारा क्या होता है मटेरियल का, एक्सप्लेन की मैकेनिज्म क्या है। ठीक है, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन बनता है यहाँ से explain the theory of failure. इसमें कुछ थ्योरी ऑफ फेलियर हमारे गिवन है, ठीक है, तो उन सारी थ्योरी को पढ़ना है, सारे फेलियर को पढ़ना है और जो भी उसके इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज हैं वो आपको याद रखना है। किस लिए याद रखना है? क्योंकि जो यहां से न्यूमेरिकल का आपका क्वेश्चन बनेगा वह इसी से यहां से बनता है। एक या दो क्वेश्चन कभी कभी पूछ लेता है, क्वेश्चन दे देगा आपको। मैंने कई सारे कुछ क्वेश्चन डिस्कस भी किए हैं, आप देख सकते हैं न्यूमेरिकल का सेशन मेरा, तो वहां से आपको पता चल जाएगा कि किस तरीके से हमारा क्वेश्चन यहां से पूछता है। सपोज that सब कुछ देने के बाद पूछ लेगा कि इस थ्योरी के द्वारा आपको डिफाइन करना पड़ेगा कि उसका डायमीटर क्या है। ठीक है, तो ये आप थ्योरी ऑफ फेलियर सारे आपको पढ़ने हैं और इसका जो इंपॉर्टेंट फार्मूला है वो आपको याद रखना है। तीसरा हमारा क्वेश्चन बनता है कि सिग्मा एन कर्व क्या है, लो साइकिल फैटिग क्या होता है और मेनस इक्वेशन क्या होती है, ये एक हमारा टॉपिक है। तो ये क्वेश्चन दस नंबर में अगर तीनों चीजें पूछी जाती हैं तो दस नंबर में यहां से हमारा क्वेश्चन बनता है। तो ये आपको क्या है, कुछ इंपॉर्टेंट टर्म है, ये आपको क्या है पढ़ना है एग्जाम के तौर पे। नेक्स्ट हमारा बनता है कि एक्सप्लेन the Goodman है, सोडरबर्ग है एंड गैरबर डायग्राम है और इनका इक्वेशन गिवन है और उसके आ, क्या गुडमैन ने क्या कहा है, सोडरबर्ग ने क्या कहा है और गैरबर डायग्राम हमारा क्या कहता है, ये सारी चीजें आपको क्या है पढ़ना है और देखना है क्या क्या हमारा इंपॉर्टेंट है। ओके, जो हमारा एक हमारा टॉपिक है failure of rivet riveted joint.
इसका क्या करना है आपको, जो डिजाइनिंग है पूरा रिवेटेड जॉइंट का, उनके क्या कारण है फेलियर के, ये आपको पूरी अच्छा तरीके से पढ़ना है कि ताकि आपका अगर पूछा जाता है या फिर हमारा क्वेश्चन यहाँ से बने, ताकि अगर आप डिजाइनिंग के लिए आए तो भी आप कर पाए, या थ्योरी का क्वेश्चन आए तो भी आप कर पाए। ठीक है, तो यहां से आपको पढ़ना है कि फेलियर ऑफ रिवेटेड जॉइंट। एक हमारा टॉपिक है बॉयलर के लिए, यहां से एक न्यूमेरिकल का हमारा क्वेश्चन बनता है कि design the longitudinal butt joint and circumferential lap joint design for the boiler. तो बॉयलर के लिए ये दोनों कंडीशन पे हमारा पूछता है कि किस तरीके से हमारा बॉयलर डिजाइन होता है। तो ये आपको यहां से क्या है, अगर आपका थ्योरी का क्वेश्चन पूछेगा तो डिजाइन करने के लिए दे देगा, और न्यूमेरिकल का पूछेगा तो न्यूमेरिकल का पूरा क्वेश्चन दे देगा। तो अगर आपको थ्योरी पूरी इसकी अच्छी तरीके से आती होगी तभी आप न्यूमेरिकल कर पाएंगे। अगर आप दोस्तों सोच रहे हो डिजाइन में कि अब मैं थ्योरी का पोर्शन करके पास हो जाऊंगा, तो थोड़ा दोस्तों पॉसिबल नहीं है, क्योंकि पासिंग मार्क आपके तीस नंबर लाने होते हैं। तो आपको क्या इस तरीके से पढ़ना है, उसका डेरिवेशन अच्छे से पढ़ना है। क्या डेरिवेशन अच्छे से पढ़ना है? अगर डेरिवेशन अच्छे से पढ़ते हैं तो कुछ हद तक आप न्यूमेरिकल अच्छा कर पाएंगे। ठीक है, तो डेरिवेशन सबका अच्छे से आपको देखना पड़ेगा। अगर आप डेरिवेशन अच्छे से आता होगा तभी आप न्यूमेरिकल कर पाएंगे। तो यहां से हमारा क्वेश्चन बनता है, तो ये आपको पढ़ना है। एक हमारा टॉपिक होता है eccentric load riveted joint and also the give its design procedure. ठीक है, इसका देखो अभी जो हमारा पीछे ईयर का पेपर था उसमें ये हमारा क्वेश्चन पूछा भी था कि इसेंट्रिक लोडेड रिवेटेड जॉइंट से एक क्वेश्चन आया हुआ था और वो न्यूमेरिकल का पोर्शन पोर्शन दे दिया था। लेकिन क्या है, जो न्यूमेरिकल यहाँ पे गिवन था हमारा इसेंट्रिक लोडेड से जो टॉपिक बन के आया था रिवेटेड जॉइंट का, वो पूरा क्या है, जिस तरह से इसकी डिजाइनिंग होती है उसी तरीके से सेम पूरा न्यूमेरिकल पूछा था इसका। तो अगर आप डिजाइनिंग इसकी अच्छे से आती है, इसका थ्योरी वाला क्वेश्चन अच्छे से कर लेंगे तो कंफर्म है दोस्तों ये वाला क्वेश्चन भी आप अच्छे से कर लेंगे। तो ये क्वेश्चन बड़ी वेरी इंपॉर्टेंट है क्योंकि पीछे बार भी आपके एग्जाम में ये पूछा था। ठीक है, फिर हमारी डिजाइनिंग ऑफ शाफ्ट है, ये पूरा टॉपिक है जो हमारा शाफ्ट का है। यहां से कंफर्म है दोस्तों क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछा जाता है, हर बार यहां से क्वेश्चन आते हैं। तो जो डिजाइनिंग ऑफ शाफ्ट का एक हमारा जो पूरा यूनिट है, थर्ड यूनिट है, तो यहां से आपको डिजाइनिंग भी पढ़नी है और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी देखने हैं। और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं खुद ऑलरेडी दोस्तों कराया हूं। तो अगर आपको डिजाइनिंग ऑफ शाफ्ट के बारे में पहले डिटेल से पढ़ना है कि इसका थ्योरी का पोर्शन क्या है, ठीक है, और इसका डेरिवेशन क्या है, तो आप धीरे धीरे कोशिश करें कि न्यूमेरिकल भी आप करेंगे। ठीक है, यहां से हमारा टॉपिक बनता है स्प्रिंग। यहां से भी हमारा मोस्टली दोस्तों न्यूमेरिकल का क्वेश्चन आता है। अगर आप थ्योरी पढ़ के जाते हैं तो हो सकता है एक दो क्वेश्चन फंस जाए, बट दो नंबर में, बट यहां से एक क्वेश्चन कंफर्म दोस्तों पूछा जाता है। ठीक है, ये क्लासिफिकेशन आपकी, ये हमारा थ्योरी का पोर्शन है, ये क्लासिफिकेशन आप पढ़ के जाएंगे ताकि अगर आप सपोज that अगर जिनका बैक लग जाता है तो तीस नंबर लाने होते हैं इंपॉर्टेंट पे, तो यहाँ से अगर क्लासिफिकेशन की भी पढ़ के जाते हैं तो कुछ नंबर वहां से धीरे धीरे करके आप क्वेश्चन को अच्छा कर लेंगे, ठीक है। तो क्लासिफिकेशन ऑफ की यहाँ से पूछा जाता है। ये हमारा टॉपिक बनता है स्क्रू जैक डिजाइन, ये हमारा पूरा डेरिवेशन का है, ये आप पढ़ के जाएंगे, ठीक है। इसके बाद टाइप्स ऑफ थ्रेड है, ये थ्योरी का पोर्शन है, अगर आप पूछा जाता है तो आप पासिंग मार्क अच्छा लाएंगे, तो यहाँ से टाइप ऑफ थ्रेड आपको पढ़ना है, ठीक है। ये हमारा जो लास्ट का यूनिट है फाइव है, वो है key coupling and power screw, ठीक है। तो जो हमारा की का टॉपिक है, छोटा टॉपिक है, ये आप पढ़ सकते हैं, और ये कपलिंग का थोड़ा काफी क्रिटिकल हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ से न्यूमेरिकल पूछा जाता है, बट आप थोड़ा थोड़ा देख के जाएंगे इस तरीके से कि आप पढ़ लें और एग्जाम में इसके जो न्यूमेरिकल आएंगे वो कर पाए, ठीक है। तो आपको कपलिंग टॉपिक पढ़ना है। इसके बाद हमारा जो लास्ट हमारा क्वेश्चन इसके पहले भी पूछा था, लिविस बीम स्ट्रेंथ इक्वेशन, यहां से क्या है डेरिवेशन पूछता है, कभी कभी क्या है क्वेश्चन भी पूछ लेता है। जो मोस्टली क्वेश्चन यहाँ लिविस बीम स्ट्रेंथ इक्वेशन से बनते हैं वो जनरली फार्मूला वैसे ही बनता है, जिस तरीके से इसका डिजाइनिंग है पूरा, ठीक है, इक्वेशन है, उसी तरीके से इसका न्यूमेरिकल भी पूछा जाता है। बट ये भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि पीछे वाले एग्जाम में भी पूछा था, और यहाँ से इसेंट्रिक लोड का जो हमारा है यहाँ से एक न्यूमेरिकल बन के भी आया था, ठीक है। तो ये हमारे क्या है कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और अगर आप यहाँ से पढ़ पढ़ के जाएंगे थ्योरी ऑफ फेलियर, यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है। तो इस तरीके से आप पढ़ेंगे तो एग्जाम में कंफर्म में कुछ अच्छा कर पाएंगे, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट हमारे कुछ क्वेश्चन थे मशीन डिजाइनिंग से, और इसके अलावा मैं कुछ क्वेश्चन को डिस्कस करूंगा, आप पढ़ेंगे जरूर तो अच्छा कर पाएंगे। Thank you watching this video दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का तो प्लीज दोस्तों लाइक शेयर कमेंट आप जरूर करें।